ओम शांति। आज थर्ड जून 2024 है और आज की मुरली में बाबा ने हमें कहा कि जब हम याद में बैठते हैं तभी माया का वार होता है। माया हमें छोड़ती नहीं है, इसीलिए बाबा के पास बहुत सारे लोगों की रिपोर्ट्स आती हैं। तो माया बुद्धि पर वार करती है और बुद्धि को हम कैसे हम अचल अडोल बनाए रखें, कर्म योग से कैसे ये संभव है और कितना ये ज़रूरी है, आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। जैसे कर्म स्वतः ही चलते रहते हैं, कर्मेंद्रियों को नेचुरल अभ्यास है, ऐसे ही बुद्धि को याद का नेचुरल अभ्यास होना चाहिए। इन कर्मेंद्रियों का आदि अनादि अपना अपना कार्य है। हाथ को हिलाने का व पाँव को चलाने में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। उसी प्रमाण ब्राह्मण जीवन का तथा इस संगम युगी जीवन में बुद्धि का निजी कार्य व जन्म का कार्य है बाप को याद करना। जीवन का जो निजी कार्य होता है वह नेचुरल और सहज होता ही है। तो अपने को सहज कर्म योगी अनुभव करो। आज जैसे बाबा ने हमें मुरली में लक्ष्य दिया कि बाबा को रुचि से याद करना है। रुचि क्यों? क्योंकि जिस चीज़ में रुचि होती है वो नेचुरल हो जाती है। बाबा ने हमें आज नेचुरल शब्द का कितना महत्व बताया कि हर चीज़ का एक नेचुरल स्वभाव होता है और जब वो अपने नेचुरल स्वभाव में होती है तो वही उसकी सहज स्थिति होती है, मेहनत मुक्त स्थिति होती है। जैसे हाथ पांव का नेचुरल कर्म है हिलने का, चलने का, हमारा सांस लेना कितना नेचुरल है, पलक झपकाना कितना नेचुरल है। ऐसे ही जब हम अपने आप को ये निश्चय करते हैं कि मैं आत्मा हूँ, तो आत्मा की कर्मेंद्रियाँ, मन, बुद्धि और संस्कार, इनका नेचुरल कर्म क्या है, ये भी हमें याद आता है। मन का नेचुरल कर्तव्य है मन मना भव होना। बुद्धि का नेचुरल कर्तव्य है रुचि से बाबा को सर्व संबंधों से सर्व प्राप्तियों का आधार मानकर याद करना। और संस्कार हमारे नेचुरल कौन से हैं? जो हमारे अनादि संस्कार हैं, और अगर शरीर रूप में देखें तो जो हमारे आदि संस्कार हैं।
तो माया का सबसे पहला वार हमारी बुद्धि पर ही होता है, तब जब बुद्धि अपने इस नेचुरल स्वरूप में नहीं है। इसलिए आज बाबा ने कहा, सहज कर्म योगी अगर हमें बनना है तो बुद्धि को इस नेचुरल स्वरूप का अभ्यास जितना हम कराएंगे उतना ज़्यादा हम माया से भी बचे रहेंगे और हम कर्मयोगी भी बनते जाएंगे। ओम शांति।